क्लास में फर्स्ट आने का बेस्ट उपाय?
KseKoshish।
हेलो बच्चों, आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में जानेंगे, वो है equality यानी कि समानता। ये कुछ आंकड़ों को आप देखो। क्या आप जानते हो दुनिया के जो सबसे अमीर 50 लोग हैं, उनकी जो कुल धन है, कुल दौलत है उनकी, वो दुनिया के 40 करोड़ लोगों के कुल इनकम से ज़्यादा है। इन आंकड़ों को देखो, Nigeria में 18 गर्भवती महिलाओं में एक की डेथ हो जाती है और कनाडा में 8,700 गर्भवती महिलाओं में शायद किसी एक की डेथ हो। तो ये स्वास्थ्य सेवाओं में समानता है क्या? एक और आंकड़ा देखते हैं। दुनिया की जितनी इंडस्ट्रीज हैं, उद्योग हैं, उसके 80% यूरोप और अमेरिका में बसे हुए हैं और दुनिया की जितनी नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनकी भी 80% कंजम्पशन, 80% खप-, खपत वो इन देशों में होती है। साथ ही साथ पोल्यूशन, 60% पोल्यूशन उस देश से आती है। विदेश की छोड़ो, हम अपने देश में आ जाते हैं। इन आंकड़ों को देखो, आप देखोगे हर लेवल पर शहरी क्षेत्र जो है वो ग्रामीण क्षेत्र से कहीं आगे निकले हुए हैं। यहाँ भी समानता नहीं है। इतनी ज़्यादा असमानताएं क्यों हैं? इसलिए कि अमीर और गरीब जो हैं उनके बीच का फासला काफ़ी बड़ा है। आज की तारीख में भी हमारे देश की काफ़ी पॉपुलेशन poverty line, गरीबी रेखा के नीचे रहती है। poverty line के बारे में जानना है तो आप हमारी पॉवर्टी वाली वीडियो को एक और बार देख लेना। तो आर्थिक समानता तभी आएगी जब सारे लोग, जितने भी स्तर के लोग हैं, सबके पास समान अवसर मिले ताकि वो अपनी की विकास कर सके और अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरी कर सके। केवल आर्थिक असमानता या समानता ही नहीं, हमारे देश में काफ़ी सामाजिक असमानताएं भी हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप देखते हो बार-बार हम सुनते हैं जात पात या समुदाय के हिसाब से लोगों को डिफरेंट किया जाता है। आज भी ऐसे जगह हैं जहां किसी-किसी जात के लोगों को अपने साथ बिठाया नहीं जाता है, खान-पान एक साथ नहीं होता है। ये है सामाजिक असमानताएं। इसके खिलाफ डॉक्टर बी आर अंबेडकर और महात्मा गांधी ने आवाज़ उठाई और दलितों के लिए बहुत सारे कानून बनाए गए। कई देश ऐसे हैं जहां रंग और नस्ल के बेसिस पर भी असमानताएं होती हैं। अमेरिका में बहुत समय ऐसा बीता था जब श्वेतांगों को कृष्णांगों से सुपीरियर माना जाता था और जो सुविधाएं थी, कुछ सुविधाएं उनकी अल-, बिल्कुल अलग रहती थी। इनको देखो आप, कुछ सुविधाएं तो कृष्णांगों को मिलती नहीं थी। इसके खिलाफ आवाज़ उठाया डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग ने और इनको कानूनी हक मिला कि सब इक्वल हैं। पर आज की तारीख में भी आप अगर टीवी देखते हो, अगर न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो ब्लैक लाइव्स मैटर मूवमेंट आप देखो कितना सीरियसली लिया जा रहा है।
बिल्कुल इसी तरह साउथ अफ्रीका में एक बहुत छोटे ग्रुप ऑफ श्वेतांगों ने एक इतनी बड़ी कृष्णांग जनता पर अपना राज चला रखा था और उसका नाम दिया गया था अपार्थेड। इसके खिलाफ नेल्सन मंडेला ने आवाज़ उठाई और अपनी सारी जीवन उन्होंने लगा दी कि कृष्णांग और श्वेतांग में समानता आए और इनको नेल्सन मंडेला ने ये श्वेतांग रूल से स्वाधीनता दिलवाई। एक और तरीके का होता है असमानता, जो है राजनीतिक असमानता। राजनीतिक समानता कहता है कि सबके पास इक्वल राइट्स होने चाहिए वोट डालने के लिए, सबके पास इक्वल राइट्स होने चाहिए किसी भी लोगों के साथ एक संघ बनाने के लिए, ग्रुप बनाने के लिए, और सबके पास ये राइट होना चाहिए कि वो अपने विश्वास को, अपनी आस्था को रख सके। पर क्या ये सब समानताएं हैं? आप इसके बारे में जरा सोचो। तो ये असमानताएं जो आई हैं हमारी सोसाइटी में, ये कहाँ से आई? जो पॉलिटिकल साइंटिस्ट है, राजनीतिक विशेषज्ञ है, उन्होंने इसके बारे में काफ़ी सोचा और उन्होंने एक थियोरी दिया कि ये आया था, पुराने दिनों में सोच था प्राकृतिक डिफरेंसेस, यानी कि दुनिया के जो अलग-अलग लोग हैं उनके शरीर, उनकी क्षमताएं, उनके सोचने का सब चीज़ों में फ़र्क है, इसलिए कुछ लोग आगे हैं, कुछ लोग उतने आगे नहीं हैं। उनका एक मानना था कि जो दिव्यांग है वो सक्षम लोगों की तरह काम नहीं कर सकते। इस पिक्चर को देखो, ये है लंदन पैरालंपिक्स। आप जानते हो ना कि ओलंपिक्स की तरह दिव्यांगों के लिए पैरालंपिक्स होता है। कहाँ आपको दिख रहा है कि ये सक्षम लोगों से कहीं कम है, उनसे ज़्यादा बढ़ के ये स्फूर्ति से खेल रहे हैं। और इनको देखो, ये है स्टीफन हॉकिंग। ये जब 21 साल के स्टूडेंट थे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में, इनको एक डिजीज़ हो गया, मसल का कोई डिजीज़ हो गया, जिसके तहत ये एक व्हीलचेयर में आ गए और धीरे-धीरे इनके मसल्स इतने ख़राब होते गए कि फाइनली इनके गले में एक वॉइस बॉक्स लगाया गया और वो कंप्यूटर के माध्यम से बातचीत करते थे। बच्चों, क्या आप जानते हो दुनिया के जो फिजिसिस्ट्स हैं, फिजिक्स के जो विशेषज्ञ हैं, वो इनमें से नंबर वन लाइन में हैं। इतने बड़े साइंटिस्ट इनका माना जाता है। तो कहाँ रही प्राकृतिक डिफरेंस की बात? समाज जब साइंटिस्ट ने, पॉलिटिकल साइंटिस्ट ने इसको फिर से देखा तो वो आए कि ये सारे जो नियम बनाए गए हैं ये एक सामाजिक शोषण के व्यवस्था है और इसके खिलाफ आवाज़ उठाया कार्ल मार्क्स ने। कार्ल मार्क्स एक जर्मन फिलोसोफर थे और उन्होंने कहा इस सब की जो असमानता, इनइक्वालिटी की जड़ है या भूमि का स्वामित्व, ओनरशिप ऑफ लैंड, कि जिसके पास जितनी ज़मीन उसके पास उतनी आर्थिक शक्ति, जिसकी आर्थिक शक्ति ज़्यादा है उसकी राजनीतिक शक्ति भी ज़्यादा है, वो अपने हिसाब से कानून वगैरह बनवा ले सकते हैं। जो गरीब वो तो पिसता ही जाता है। ये था उनका थियरी और इस थियरी से निकला साम्यवाद और समाजवाद, कम्युनिज्म और सोशलिज्म। साम्यवाद का कहना है कि एक देश की जितनी वेल्थ है वो सरकार के पास, सेंट्रल सरकार के पास वो एक ट्रस्ट की तरह है और वो सरकार देश में जहाँ जहाँ ज़रूरत है उस हिसाब से पैसे देगी।
समाजवाद का कहना है कि किसी देश के किसी जगह पे जितने लोग रहते हैं, जो समाज है, ये उस, उस जगह की सारी जो वेल्थ है वो इस समाज के पास है। वो डिसाइड करेंगे वो इस वेल्थ को लेके क्या क्या काम काज करेंगे। तो ये किसी एक के हाथ में नहीं है, ये सब लोगों के हाथ में आ जाता है। एक और असमानता है जो है जेंडर के बेसिस पे, लिंग के बेसिस पे। कितने बार आप ऐसे देखते हो कि एक छोटी सी लड़की स्कूल में पढ़ रही है, उसको स्कूल से निकाल के शादी करवा दी जाती है, फिर उसको घर के कामकाज करो, आप बच्चों संभालो, यही उसकी ज़िंदगी होती है। क्या उसको अवसर मिल रहे हैं अपनी महत्वाकांक्षाओं को बढ़ाने के लिए? ये भी एक तरह का असमानता है। ये प्राकृतिक जो सोच थी, इसमें एक और सोच थी कि नारी अबला है, उसमें उतनी शक्ति नहीं है। इस पिक्चर को देखो, अबला है, आपको क्या लगता है? आज देखा गया है कि जब अवसर मिले तो नारी क्या नहीं कर सकते हैं, वो हर फील्ड में अपना सिक्का जमा सकती है। ये जो नारीवाद का आंदोलन हुआ, इसका नाम है फेमिनिज्म। उनका कहना था कि पुरानी विचारधारा जो थी ये पितृसत्ता की विचार थी, पैट्रियार्की की विचार थी कि जो मेन हैं वो बाहर रहेंगे और जो विमेन हैं वो घर का कामकाज संभालेंगे। इससे दोनों को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती थी और नारीवाद इसके अगेंस्ट में आवाज़ उठाता है। आज की तारीख पे एक और आंदोलन चल रहा है जिसका नाम है लिबरलिज्म। लिबरलिज्म कहता है कि हर इंसान को, हर मानव को इक्वल अपॉर्चुनिटी दे दो, ताकि हर प्रकार के अवसर दो, ताकि वह प्रतिस्पर्धा करके अपनी अपनी महत्वाकांक्षाओं को, अपनी गोल्स को पूरा कर सके। इसमें एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इक्वल अपॉर्चुनिटी। इस पिक्चर को देखो, ये चलती हैं हर रोज़ चार घंटे पानी लाने के लिए और इनके घर में 24 घंटे पानी है। इनके घर में दिन में एक घंटा बिजली आती है और इनके घर में 24 घंटा बिजली है। Equality of opportunity. हमारे देश में अभी बहुत काम इस पे करना बाकी है। तो ये काम क्या-क्या है इसको भी हम लोग देख लें। सबसे पहले है औपचारिक तरीके, फॉर्मल equality. कानून पास करके देश के सब लोगों को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ का नियम बनाया गया है। पर कानून तो कानून होता है, कानून तभी इफेक्टिव है जब वो ज़मीनी स्तर पे लागू हो। और इसके लिए नंबर टू जो सोचा गया है कि अंतर उपचार के माध्यम से कैसे equality प्रदान की जाए, डिफरेंशियल प्रोविजन ऑफ equality, इसको समझते हैं। इस पिक्चर को देखो, तीनों को इक्वल चीज़ें तो मिली हुई हैं, पर रिजल्ट क्या इक्वल है? नहीं। और वो वाला पिक्चर जरा देखो, उसमें क्या है कि तीनों को अलग-अलग चीज़ें मिली हुई हैं ताकि रिजल्ट इक्वल हो। तो पहला जो है that is equality और सेकंड जो है उसको कहते हैं इक्विटी। Equality मतलब संसाधन समान और इक्विटी मतलब रिजल्ट शुड बी सेम।
Is it clear? चलो आगे बढ़ते हैं। तीसरे नंबर पे है कि हम कुछ अफर्मेटिव एक्शंस लें, हम कोई सकारात्मक कार्रवाई करें। फॉर एग्जांपल, जो गरीब बच्चे हैं, शेड्यूल caste शेड्यूल ट्राइब के बच्चे हैं, इनके लिए हॉस्टल्स बने ताकि वो वहाँ रह के बिजली पानी का व्यवस्था हो, वो वहाँ रह के पूरी अच्छी तरीके से अपनी पढ़ाई कर सके। बच्चों को स्कूली स्कूली शिक्षा मिले, प्राथमिक शिक्षा सबके लिए कंपलसरी हो। और ये राइट टू एजुकेशन बिल भी हमारे यहाँ पास हुआ है 2009 में, जिसके तहत 6 साल से 14 साल के हर बच्चे को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन मिलेगा। और है कामकाजी महिला जो हैं उनको मिलना चाहिए मैटरनिटी लीव, साथ साथ उनको मिलना चाहिए काम जो काम की जगह पे एक क्रैश या शिशु सदन, ताकि वो बच्चे को रह के अपने काम कर सके और रोजगार कर सके। और है जॉब्स में रिजर्वेशन। ये जो टॉपिक है ना, ये एक बहुत गर्म मुद्दा है, बहुत सालों से एक बहुत गर्म मुद्दा है। किसी का मानना है कि ये रिजर्वेशंस नहीं होनी चाहिए, सब अपनी मेरिट पे जाके करेंगे, और किसी का मानना है कि जिसके पास equality ऑफ अपॉर्चुनिटी नहीं है तो वो मेरिट कैसे करेंगे। एक और थर्ड मेथड है जो कहता है कि कुछ दिनों तक ये, ये जॉब रिजर्वेशन होनी चाहिए, उसके बाद जब सब एक लेवल पे आ जाएंगे तब इसको हटा लेना चाहिए। तो बच्चों, ये था हमारा आज का टॉपिक, equality या समानता। आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा बात हमने असमानता के बारे की, इसलिए कि हमें उसको देखना है और उसको हटाने के लिए मेहनत करना है। ये रहा आपका सारांश। और आप इस चैप्टर को एक वीडियो को पहले देख लीजिए, उसके बाद चैप्टर को एक बार पढ़िए, उसके बाद वीडियो को एक और बार देख लीजिए, पूरा टॉपिक आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। फिर आप अपने शब्दों में सुंदर सा आंसर लिखिए और बहुत सारे नंबर ज़रूर लाइए। आप हमारे सब्सक्राइबर बन गए हो ना? नहीं बने तो सब्सक्राइब, बेल, ऑल तीनों को दबा दो और आपके एवरी वीक अपने आप आपके फ़ोन पर एक नया वीडियो आ जाएगा। देखते रहो।
KseKoshish।